Sarhad Ke Us Paar में खुशामदीद, स्वागत। दोस्तों, आज का प्रोग्राम कोई सियासी प्रोग्राम नहीं है। आज ऐसी बात करेंगे जो शायद हमारे बहुत सारे दोस्तों को सोचने पर मजबूर करे। हमारी ये कोशिश होगी कि आपके ज़हन को जिस खुराक की ज़रूरत है, हम वो दें और फिर हम इसके ऊपर अगर आप चाहें तो हम सारे मिलकर बात भी कर सकते हैं। आज किसी मंदिर, मस्जिद या गुरुद्वारे की बात नहीं होगी। आज के प्रोग्राम में बात होगी जिस दुनिया में हम रहते हैं, इस जदीद दुनिया के, मॉडर्न दुनिया के टेम्पल की। मैं बात कर रहा हूं लाइब्रेरीज की। आप भी सोच रहे होंगे कि यार Library पे कोई क्या प्रोग्राम कर रहे हैं। ये आपको अभी हम बताएंगे थोड़ी देर में कि हम Library, जिसको हिंदी में हम पुस्तकालय कहते हैं, उर्दू में बशानी साहब बताएंगे कि क्या कहते हैं। ये हमारा आज का टॉपिक होगा।
लाइव
बशानी साहब, प्रोग्राम में आपका स्वागत है।
Thank you जनाब, शुक्रिया।
बशानी साहब, मैं जब यहाँ इन अंग्रेज़ों के मुल्कों में बाहर जाता हूँ, तो सबसे बड़ी अगर कोई मुझे चीज़ नज़र आती है, सबसे नुमाया कोई बिल्डिंग नज़र आती है, तो वो लाइब्रेरीज़ होती हैं यहाँ की, जिसके अंदर हम देखते हैं हर रोज़ हज़ारों की तादाद में लोग आते हैं और कुछ लोग तो अपनी ज़िंदगी का उसको मकसद मानकर सुबह-सुबह तैयार होकर आ जाते हैं और सारा दिन वहाँ बिताते हैं। हमारे मुआशरे में हमें मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे तो हर जगह नज़र आते हैं, लेकिन लाइब्रेरीज़ कहीं नज़र नहीं आती। इसके पीछे क्या वजह है?
Thank you जनाब। ये जो है सिर्फ अंग्रेज़ों के मुल्क में नहीं, बल्कि जब अंग्रेज़ हमारे मुल्कों में थे तो उस वक्त भी यही बात थी। अगर आप लाहौर शहर को देखें, इंडिया तो मैं कभी नहीं गया हूँ तो वहाँ के शहरों का मुझे पता नहीं, लेकिन आप लाहौर शहर देखें तो आपको भी वहाँ पे नुमायाँ तरीन चीज़ें कम अज़ कम जब हम स्टूडेंट थे, एंड जब हम स्टूडेंट थे तो वो कोई सदियों का किस्सा नहीं है, मैं बीस पच्चीस साल की बात कर रहा हूँ, तो उसमें भी लाहौर शहर का एक लैंडमार्क जिसको आप कहते हैं ना, वो भी Library ही समझा जाता था। और वो सारी लाइब्रेरीज ऐसी थी जो बेशतर जो है वो प्री पार्टीशन अंग्रेज़ों के दौर में कायम हुई। वो बेहतरीन किस्म की जो सुर्ख ईंटों वाली इमारतें और उसके अंदर फिर बेशुमार किताबें और एक पूरा जो है एक तसव्वुर था। ये तो मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूँ, लेकिन जिस कॉलेज में मैं पढ़ा हूँ और ये मैं बार बार जिक्र करता हूँ तो लोग कहते हैं जी वो पता नहीं क्यों कर रहे हैं, लेकिन बगैर किसी रीज़न के कि वो पुंछ, रियासत पुंछ जिसको आप कहते हैं, स्टेट ऑफ पुंछ, और by the way state of Poonch से ज़्यादा कृष्ण चंद्र जो है ना वो मशहूर हैं। कृष्ण चंद्र जो है वो हमारी पहचान है, he was the guy जो कि आप पुंछ के साथ जिसको रिलेट कर सकते हैं, जिसने लिखा, बहुत ज़्यादा अफसाने और कहानियाँ लिखी हैं, पुंछ शहर में आए हैं, वो पढ़ाते रहे।
तो हमारा जो शहर था रावलाकोट जो है पुंछ में, उसकी जो Library थी कॉलेज की, I am still impressed और मैं सरप्राइज्ड। और वो Library कोई नई बनी नहीं थी बल्कि पीछे से चली आ रही थी सिक्सटीज़ से लेके। और उसमें मैं आपको बता दूं कि मैंने ऐसी किताबें पढ़ी हैं जो आज बैन हैं। यानी सुतम ये है कि मसलन मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि एक किताब जो है जस्टिस यूसुफ सराफ की एक किताब है, कश्मीरीज फाइट फॉर फ्रीडम, दो वॉल्यूम पे इंग्लिश में एक किताब है और वहाँ पे मेरे ख्याल में वाहिद किताब है जिसको रिसर्च वर्क की बुनियाद पे कोई ऑथेंटिक बुक समझा जाता है। वो उस Library में से मैंने पढ़ी थी और वो किताब बैन है। यानी वहाँ पे अथॉरिटीज़ को ये इंकशाफ हुआ कि इस किताब में कोई ऐसी चीज़ लिखी हुई है जो हमारे लिए ठीक नहीं है, और वो किताब पचास साल से वहाँ की सरकारी लाइब्रेरीज़ के अंदर जो है वो पढ़ी जाती रही। और मैं कॉलेज की Library की बात करता हूँ जो बाद में यूनिवर्सिटी कॉलेज बना है। तो ये जो माहौल चेंज हुआ है जनाब, देखें आपको जहाँ तक याद पड़ता होगा कि आपके शहर में किसी भी शहर को ले लें तो गुज़श्ता बीस पच्चीस सालों में कोई Library नहीं बनी होगी। अगर कुछ हुआ होगा तो कोई Library डिसअपीयर हुई होगी, बंद हो गई होगी, या उसकी जगह जो है वो कोई मॉडिफाई करके कोई दूसरी कोई चीज़ जो है वो बना दी गई होगी। तो ये एक ऐसा सवाल आपने उठाया जिसका ताल्लुक जो है वो ओवरऑल हमारे कल्चर के साथ है कि हम जा किस तरफ रहे हैं। आपने कहा कि सियासत की बात नहीं होगी और ना मस्जिद मंदिर की बात होगी, लेकिन बर सग़ीर में सियासत के बगैर और मस्जिद और मंदिर के बगैर कोई बात हो ही नहीं सकती। उसकी मैं आपको वजह बताता हूँ। मस्जिद और मंदिर का हमारी ज़िंदगियों में जो है ना वो बिल तरतीब, बिल तरतीब मीन्स अगर वन बाय वन देखें तो Pakistan में कम अज़ कम 85 परसेंट और इंडिया में कम अज़ कम 75 परसेंट लोगों की ज़िंदगी पे बहुत बड़ा गहरा असर है कि मज़हब के बगैर, मज़हब यानी उनका ओढ़ना बिछोना है, उनको जो है वो हर काम मजहबी नुक्ता नज़र से ही करना होता है। तो इसी तरह सियासत, तो Library का तो सियासत के साथ सबसे गहरा ताल्लुक है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि Library क्या है। Library जो है ना एक सेंटर है नॉलेज का। वहाँ से जाके आदमी को वो चीज़ लेके नहीं आता, कोई कैंडी नहीं मिलती है या कोई इस, इस तरह की चीज़ नहीं है, बल्कि वहाँ से नॉलेज आती है। और उसके मुख्तलिफ जो है वो पहलू हैं कि उसके कई तरीके हैं नॉलेज के, कि Library कैसे जो है वो सोसाइटी में एक मेन जो लैंडमार्क होता है किसी सोसाइटी का रहा है traditionally for last four five hundred years. England से जो शुरू हुआ या फ्रांस में जो इनकलाब आया या दूसरी लातिन अमेरिका में जो तब्दीलियाँ आई उनको सामने रखते हुए लेकिन ये है कि हमारे यहाँ ये चीज़ें ज़वाल पज़ीर हुई हैं और ये चीज़ों से मुराद जो है कि Library जो गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट है, इसकी अब दो चीज़ें हैं जिनका ताल्लुक सियासत से है। उसमें से पहला ये है कि हमारे यहाँ हुक्मरान तबक़ात के जो जो होती है ना प्रायोरिटी जिसको आप कहते हैं, वो कभी भी ये इल्म, दानिश, ये इस तरह की चीज़ें जो हैं वो नहीं रही हैं। उनकी प्रायोरिटी एक सिक्योरिटी स्टेट का कॉन्सेप्ट ही रहा है गुज़श्ता सत्तर सालों में, जिसका मतलब ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसे जो हैं वो असला ख़रीदने पे सर्फ़ करें, टैंक ख़रीदें, न्यूक्लियर हथियार ख़रीदें, मिसाइल बनाएं, तैयारे ख़रीदें, जो भी आपको जहाँ तक हाथ पहुँचता है। और हमारे उन पैसों की वजह से जो बर सग़ीर से निकल निकल के इन मुल्कों में गए, पता नहीं कितनी सैकड़ों की तादाद में लाइब्रेरियाँ बन चुकी होंगी गुज़श्ता चालीस तीस चालीस सालों में। वो ख्वाह आप मास्को में देखें या किसी रूस के दूर दराज के छोटे मोटे शहर से लेते हुए फ्रांस से होते हुए स्वीडन तक के जैसे पुरअमन मुल्क से भी हमने तोपें ख़रीदी और ले जाके आप अमेरिका का तो खैर मामला ही दूसरा। तो ये सारी चीज़ जो है हमारी पॉलिसी को इंडिकेट करती है, गवर्नमेंट की पॉलिसी को, कि दुनिया में सबसे कम बजट जो है वो हम तालीम पे खर्च करते हैं। और जब आप तालीम पे सबसे कम बजट खर्च करेंगे, ये सियासत की बात है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ज़ाहिर है कि आप जो एसेंशियल्स हैं वही दे सकेंगे ना, कि मसलन एक गोस्ट टाइप स्कूल का ढांचा खड़ा कर दिया जिसके अंदर कोई फर्नीचर नहीं है, Library तो एक बहुत आगे एक मुहज़्ज़ब बात कर रहे हैं आप। आप मुझे ये बताएं कि इंडिया का तो आपको पता होगा, Pakistan के अंदर सैकड़ों बल्कि हज़ारों की तादाद में ऐसे स्कूल हैं जिनका कोई एक ढांचा तो ज़रूर होगा या छोटा मोटा कोई इस तरह का शेल्टर, लेकिन उसके अंदर स्टूडेंट के बैठने के लिए कोई कुर्सी नहीं है, कोई टेबल नहीं है, कोई पानी का कूलर नहीं है, कोई वॉशरूम नहीं है, जो एसेंशियल जिसको आप कहते हैं, कोई हीटिंग कूलिंग का कोई सिस्टम नहीं। यानी दूसरे अल्फाज में हमारे बच्चे केव में प्रिमिटिव इंसान की तरह बैठ के पढ़ते हैं। एक कुर्सी होती है जिस पे जो है वो टीचर उस्ताद साहब जो हैं वो बैठे होते हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं ये ऐसा क्यों है कि अब जब हुकूमत एक स्कूल बनाती है तो स्कूल के सारे लवाजमात होते हैं ना। अब आप ये नहीं है कि आप कमीज़ सिलवाएं तो उसके जनाब कॉलर वगैरह सब कुछ करके तो बटन रहने दें कि यार बटन के लिए तो मेरे पास बजट नहीं है। ये बात है स्कूल की कि आप ढांचा बना देते हैं, अब वो कभी सोचते ही नहीं कि भाई यहाँ पे बच्चे बैठेंगे कैसे, इनका जो तख्ता स्याह है, जो ब्लैक बोर्ड है वो कहाँ है, इनकी जो लाइट्स हैं वो कहाँ हैं, ये वॉशरूम कहाँ से यूज़ करेंगे, इनके लिए कोई किचन भी है या नहीं।
हुँ।
तो ये चीज़ें क्या सब साबित करती हैं कि ज़ाहिर है हमारे पैसे ज़ाया किए जाते हैं दूसरी चीज़ों पे।
और वो दूसरी चीज़ों से ताल्लुक जो है वो हमारा दुश्मनी का ताल्लुक है, जो गुज़श्ता सत्तर साल से चल रहा है और बग़ैर किसी लफ्ज़ों के हेर फेर के सीधी बात है कि इंडिया Pakistan के दरमियान जो आर्टिफिशियल किस्म की दुश्मनी क्रिएट की हुक्मरान तबक़ात ने, उसने दोनों मुल्कों का बेड़ा गर्क किया और उसमें हमारी जो गुर्बत है, सबसे ज़्यादा असला जो है वो अमेरिका ने हमें बेचा है। इंडिया ने रूस से भी बहुत ज़्यादा असला लिया होगा, लेकिन आपको याद होगा सिक्सटी टू की वार में जो है वो बहुत बड़ी तादाद में असला जो है वो दे दिया था इंडिया को भी अमेरिका ने और उससे पहले Pakistan को तो वो बिल्कुल अडॉप्ट कर चुका था ना, यानी Pakistan को गोद ले चुका था असला देने में और इस सारी चीज़ों में। उसके बावजूद एक अमरीकी सदर जो है उसने बाकायदा ख़त लिखा पंडित जवाहरलाल नेहरू को कि मैं हैरान हूँ कि आप दोनों मुल्क जो हैं वो इतनी बड़ी गुर्बत का शिकार हैं। मुझे आप लोगों की हिम्मत की दाद देनी पड़ती है कि आप इस हालत में ज़िंदा हैं, सर्वाइव कर रहे हैं। लेकिन मुझे हैरत है कि आप इतने पैसे असला पे खर्च कर रहे हैं, यानी एक हाथ से वो दस्तखत कर रहा है और असला बेच रहा है इंडिया को मुंह मांगे दामों पे सिफारिशें करा के। एक तो होता है मुंह मांगा दाम, क्या बात है, यानी दाम की तो कभी बात ही नहीं हुई ना, बात होती है घुटनों पे हाथ लगाने की या पाँव पे कि यार दे दो, कीमत को तो दूसरी बात है। असला बेचते हैं और ऊपर से खत लिखते हैं कि आप लोगों को, यानी यही कहने वाली बात है ना, अगर मुझ जैसी कोई ज़बान वो इस्तेमाल करते कि आपको शर्म नहीं आती कि आप जो है वो कंधे तक गुर्बत में धंसे हुए हैं और आप बार बार आके हमारे दरवाजे पे खड़े हो जाते हैं कि हमें असला दो। मैं ये लिखता, लेकिन उसने ये लिखा कि मुझे आप लोगों की हिम्मत की दाद देनी पड़ती है कि आप इतने गरीब हैं और गुर्बत से नबर्द आज़मा हैं, लेकिन मुझे इस पे बहुत अफसोस है कि आप इतने बड़े पैसे खर्च कर रहे हैं जो है वो असला की ख़रीदारी पे खुद ही बेचने वाले ने। जब यानी बेचने वाला आपके मुंह पे जूता मारे, ये कोई सीक्रेट नहीं है कि जो मगरबी तरक्की याफ्ता दुनिया है उसकी तरक्की का एक बड़ा एक हिस्सा जो है वो असला साजी की फैक्ट्रियाँ हैं, जहाँ पे लाखों की तादाद में लोग काम करते हैं। लेकिन वो हमें फिर इंसल्टिंग के रवैये भी दिखा के भी तो फिर असला बेचने की पोजीशन में, चूँकि हम अंधापन में इस हद तक आगे चले गए हैं कि हमने जो है वो तय कर लिया है कि ज़िंदा नहीं रहना इज़्ज़त के साथ। तो उसमें सवाल ये है कि आप जब इतने पैसे खर्च करेंगे तो सब आपका बजट जो है वो दो फीसद से कभी आगे नहीं गया। मुमकिन है इंडिया का मेरे ख्याल में कितना है एजुकेशन का, Pakistan का दो अढ़ाई फीसद से कभी आगे भी नहीं गया, even in the best days. तो वहाँ स्कूल नहीं बन सकते, तो Library तो उससे अगला स्टेप है जहाँ आप स्कूलों, एसेंशियल एजुकेशन तो बच्चों की है, दूसरे नंबर पे पब्लिक की आती है। और Library का मेन पर्पस होता है कि पब्लिक प्लस बच्चे प्लस स्टूडेंट प्लस society के सारे सेगमेंट जो हैं उनके लिए आप एक ऐसी जगह बनाएं जहां उनको एक्सेस हो इल्म तक, तालीम तक, एजुकेशन तक, नॉलेज तक। तो ये जनाब सियासत को भी हम एक तरफ नहीं कर सकते। और दूसरी बात मैं ये आपको बताऊं कि हमारे यहाँ दौड़ जो शुरू हो गई, और ये बड़ा मुख्तसर मैं आपको बताऊंगा, मसलन Pakistan में दौड़ शुरू हो गई मस्जिदें बनाने की। I don't know कि इंडिया में गुरुद्वारे और टेम्पल्स और दूसरी मुक़द्दस मकामात बनाने की दौड़ कितनी है, लेकिन Pakistan में ये दौड़ शुरू हो गई। एक छोटे से छोटा शहर है जिसमें बच्चे, हमारा जो हम जिसको आज़ाद कश्मीर कहते हैं, उसका एक छोटा सा शहर है जिसमें बच्चे जो हैं वो ज़मीन पे बैठ के, नंगी ज़मीन पे, एक होती है ज़मीन पे कोई दरी बिछी है, कोई घास फूस पड़ा हुआ है, नंगी ज़मीन पे बैठ के पढ़ते हैं। और ऐसे स्कूल भी वहाँ हैं जहाँ छत के बगैर बच्चे नीचे दरख्त के नीचे बैठ के पढ़ते हैं। वहाँ दुनिया की खूबसूरत तरीन मसाजिद, और हर एक किलोमीटर के बाद एक अजीम शान किस्म की मस्जिद खड़ी। ये होता है जब कोई सोसाइटी जो है, इस पे मैं आपको वो अब ये लतीफ़ा मुझे सुनाना चाहिए नहीं, मुश्ताक अहमद यूसुफी एक बड़े जो है हमारे थे, उनको क्या मज़ा नगार, उन्होंने कहा था अरबों से मंसूब करके कि अरबों ने, किसी अरब ने मुझे कहा कि हम इस्लाम तो हम पे भी उतरा था, लेकिन आप लोग तो बिल्कुल ही बावले हो गए। बावले यानी जो वो जैसे कुत्ता पागल होता है ना, कि आप लोगों को क्या मिला कि आप तो बिल्कुल ही जो है वो हद क्रॉस कर गए। भाई हर चीज़ की एक लिमिट होती है। आप पहले अपनी सोसाइटी की एसेंशियल्स देखें कि आप वो कौन से ख़ुदा को या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीन को खुश करना चाहते हैं, जिसकी उम्मत के बच्चे जो हैं वो सर्दियों में नंगी ज़मीन पे बैठ के जो है वो पढ़ रहे हैं, और आप ऐसी ऐसी मसाजिद जो है बनाई हुई हैं आपने जैसे कदीम ज़माने के राजू महाराजाओं के महलात होते। ये एक ट्रेंड है। अब इसमें हम मज़हब की बात करें कि मज़हब को ये रोल प्ले करना चाहिए था, तो उसमें मौलवी आगे खड़ा हो जाएगा। सियासत की बात करें तो उसमें कोई फ़ौजी या हुक्मरान आगे खड़ा हो जाएगा कि नहीं जी ये डिफेंस और सिक्योरिटी के बारे में आप क्या जानते हैं। मौलवी कहेगा जी ये खुदा के बारे में आप क्या जानते हैं। और ये दो लोग हैं जिनकी मौजूदगी में Library की ज़रूरत नहीं, क्योंकि Library के लिए एक अलग किस्म के माहौल की ज़रूरत होती है। ये बात है जी हमारे यहाँ जो लाइब्रेरियों बंद हुई, ज़वाल हुआ या कोई Library नहीं बनी। मसलन मेरे शहर में Library बनी ही नहीं। रावलाकोट शहर जिसकी मैं आपको बात कर रहा हूँ, उसमें वाहिद Library जो है वो यूनिवर्सिटी कॉलेज की Library है। अवाम की कोई Library नहीं जिसमें अवाम का कोई बच्चा जिसको कंप्यूटर तक रसाई नहीं है या बुक तक रसाई नहीं है, वो वहाँ जाके बैठे और कोई अपना जो है वो कर सके। तो इसमें आपने ये बड़ा एक दर्दनाक किस्म का टॉपिक छेड़ दिया है कि जो मैं समझता हूँ कि सबसे भारी टॉपिक है, सबसे भारी और दर्दनाक।
बस ऐसा ही है सर, मेरे ज़हन में ख़्याल आया, आपसे एक दिन बात हो रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना अगला प्रोग्राम ही इसके ऊपर किया जाए। जिन लोगों के मकसद होते हैं कोई प्रोपेगेंडा करना हो तो वो तो रोज़ नई-नई जो भी खबर मिलती है इंडिया Pakistan की उठा के और कोई उस पे प्रोग्राम करते हैं। हमारा मकसद ऐसा कुछ है नहीं, हम अवाम के दोस्त हैं। और अगर आप पीपल्स पर्सन हो तो फिर आपको ये भी सोचना चाहिए कि अवाम के फ़ायदे में क्या है। आपने कहा कि आपके शहर रावलाकोट में पब्लिक Library नहीं है। मैं भारत के एक छोटे से शहर से आता हूँ जहाँ की आबादी 50-60 हज़ार है। वहाँ पर भी कोई पब्लिक Library नहीं है। मुमकिन है वहाँ के जो स्कूल हों या कॉलेज हों, उसके अंदर कोई एक Library एक नाम के तौर पे वैसी बना दी गई हो जिसके अंदर कोई नहीं जाता होगा।
हुँ।
जानबूझ के कोई कोई एक उनका पीरियड भी लगा दिया और बच्चों को वहाँ जाने के लिए कोई मजबूर कर दे तो कर दे। हम बात कर रहे हैं पब्लिक लाइब्रेरीज़ की।
एग्ज़ैक्ट।
पब्लिक Library वो जहाँ पर कोई भी इंसान पब्लिक का उठ के उसके अंदर जा सके, उसके अंदर पढ़ सके, अपना दिन पूरा बिता सके। और आज के ज़माने की जो लाइब्रेरीज़ हैं, जो हम यहाँ इन मुल्कों में देखते हैं, वो तो एक मीटिंग स्पॉट है। वहाँ तो लोग दूर-दूर से आते हैं मुलाकात करने के लिए, कॉफ़ी पीते हैं, एक दूसरे से गपशप लगाते हैं, किताबें पढ़ते हैं और किताबें भी हर ज़बान में मिलती हैं। आप कोई भी लैंग्वेज उठा के देखें, हिंदी हो, उर्दू हो, पंजाबी तक मैंने जो है यहाँ पर किताबें देखी हैं। आप टोरंटो में रहते हैं, ये तो और भी बड़ा शहर है, 50-60 लाख की आबादी है, तो वहाँ तो और भी ज़्यादा बड़ी-बड़ी लाइब्रेरीज़ होंगी। लेकिन हमारे यहाँ पे बदकिस्मती से नहीं है। और मैं व्यूअर्स से पूछना चाहता हूँ, ईमानदारी से आप इस सवाल का जवाब दें कि आप भारत में जहाँ कहीं से भी आते हैं, आपके शहर में कितनी लाइब्रेरीज़ हैं? और अगर आप कोई बड़े जो महानगर जिनको हम कहते हैं दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, वहाँ से अगर आप आते हैं, तो अंग्रेज़ों की बनाई हुई लाइब्रेरीज़ के बाद हमने अपनी कितनी बनाई है और डेढ़ दो करोड़ की आबादी के शहरों में तो कम से कम 15-20 बड़ी-बड़ी लाइब्रेरीज़ होनी चाहिए। क्या उतनी हैं? ये आपको अपने आप से पूछना है। बशानी साहब, आपने ये भी मुझसे सवाल पूछा था कि जी हमारे यहाँ तो मस्जिदें तो बहुत बनी हैं, लेकिन लाइब्रेरीज़ नहीं बनी। हमारे यहाँ भी हिंदुस्तान में मैं ये कह सकता हूँ और लोगों को ये बात चुभे, हम्म, लोगों को हो सकता है ये बात चुभे, वो ये कहें कि नहीं आप जानबूझ के एक फॉल्स कंपैरिजन ड्रॉ करने की कोशिश कर रहे हैं। भारत जो है वो गाँवों में, छोटे-छोटे कस्बों में बसता है, जो भारत की अक्सरियत आबादी है, वहां भी आपको लाइब्रेरीज का ये कॉन्सेप्ट नजर नहीं आता है sir. I am sorry to say, मेरे शहर में भी नहीं है और आप गांव की तो खैर बात ही छोड़ें, छोटे-छोटे जो कस्बे हैं, शहर हैं, वहां भी आपको लाइब्रेरीज नहीं मिलती हैं। हाँ, पिछले 25-30 सालों में जब से मैं जवान हुआ हूँ, मैंने देखा है मंदिर एक से एक बने हैं, बल्कि होड़ लगी है कि सबसे ऊँचा गुंबद किस मंदिर का होगा, कौन आसमान में कितनी ज़्यादा ऊंचाई तक उसको लेकर जा सकता है। और उस तरह के आपको, आप गूगल अर्थ खोलें, आपको मिल जाएंगे जी। हमने चंदे के पैसे से मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे बनाए, लेकिन कभी स्कूल, हॉस्पिटल, लाइब्रेरीज ये चीजें कभी नहीं बनाई। शायद यही वजह है कि हम इतने पीछे रह गए हैं। इम्पोर्टेंस क्या है Library की बशानी साहब, आज के आज की जो दुनिया है, मॉडर्न दुनिया, उसके अंदर आखिर कोई Library बनाए भी तो क्यों बनाए, ये बताएं लोगों को।
देखें, ये बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हम उस इम्पोर्टेंस से आगाह नहीं हैं और हमारी जो एक विजन डेवलप हो गया ना, बहुत वन वे किस्म का है। यानी कम मैं कम अज़ कम Pakistan की बात करूँगा कि हंड्रेड परसेंट रिलीजियसली मोटिवेटेड और जन्नत फोकस, एक नई टर्म मैं निकाल रहा हूँ, जन्नत फोकस। यानी काम ने जो है वो इस दौड़ में है कि हमने पहली बात है कि जन्नत में जाना है लाज़म, किसी सूरत में जहन्नम में नहीं जाना। और दूसरी बात यह है कि जन्नत में कोई आम जगह पे नहीं जाना, बल्कि उन्होंने अपने जहन में जन्नत के मुख्तलिफ क्लासेस और तबके क्रिएट किए हुए हैं। और I was amazed, एक दफ़ा मेरी इस पे नज़र पड़ी तो मैंने रिसर्च की कि आप ये देखेंगे जो क्लास सोसाइटी का कॉन्सेप्ट है वो उनके अंदर इतना गहरा है कि वो हर बात पे ये दुआ करेंगे कि जी ये साहब मर गए तो अल्लाह इनके दर्जात बुलंद करे। दर्जात बुलंद करने का मतलब है कि इनको बेहतर जगह पे अकोमोडेट करे और जन्नत में एक बड़ा बाग इनको दे दे या इनके नाम पे मकान। एक दुआ मैंने कल परसों सोशल मीडिया पे पढ़ी है कि इसको बाग में मकान बना के दे दे। यानी ये अल्लाह को भी मजाक समझते हैं, जन्नत को भी मजाक। ये जन्नत फोकस जो हमने हमला किया हुआ है ना कि सीधा जाना है, सारे दरवाजे तोड़ के, सब फरिश्तों को हटा के, तो अपनी मर्जी के छत पे जाके जो उनकी मंजिलें हैं बाकोल उनके, उसमें भी छोटी मोटी मंजिल पे नहीं, वो बहुत ऊपर वाली एलीट जिसमें रहती है। जैसे लाहौर शहर है तो गुलबर्ग है, डिफेंस है, फलां है, उसकी दुआएं हैं, नीचे नहीं किसी ने रहना। तो Library का जो तसव्वुर है और उसका मस्जिद के साथ जो ताल्लुक मैंने बयान किया था वो इसी चीज़ से कि जब इतना ज़्यादा आप रिलीजियस फोकस हो जाते हैं ना, तो मसलन मैं आपको मिसाल देता हूँ कि Library क्या चीज़ है। Library ये नहीं है कि आप गए और किताब लेके आ गए, या आप गए और आपको बैठने की जगह मिल गई तो आपने किताब निकाल के पढ़ ली। ये तो Library का अब समझ लें, जदीद दौर की जो लाइब्रेरीज़ हैं और जो जदीद दौर की एजुकेशनल डेवलपमेंट है उसमें ये टेन परसेंट रोल है। नाइन्टी परसेंट उसका रोल जो है वो एक कम्युनिटी सेंटर का बन गया है। अब उसमें जैसे कि आपने भी इसकी थोड़ी सी वजाहत की कि उसमें आप जाते हैं, मसलन लाइब्रेरीज, बेशतर लाइब्रेरीज में क्लासें चल रही होती हैं, कि मसलन कुछ बच्चे जो हैं वो इंग्लिश सीख रहे हैं या English as a second language सीख रहे हैं, या जो इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज़ हैं तो उसमें फ्रेंच सीख रहे हैं, स्पेनिश सीख रहे हैं, जापानीज़ सीख रहे हैं। ये बात जापान में है कि उसकी लाइब्रेरीज़ में मैं गया हूँ, वहाँ पे जो है वो इस तरह की क्लासेस रिवर्स चल रही होंगी कि कोई इंग्लिश सीख रहे हैं, दूसरी गैर मुल्की ज़बानें जो है। Libraries में मुख्तलिफ़ किस्म के थिएटर्स और कमरे बने होते हैं जिसमें कई किस्म की डिबेट्स और सेमिनार्स चल रहे होते हैं। किसी में किसी टॉपिक पे डिस्कशन हो रही है, पार्टिसिपेंट मौजूद हैं, किसी में किसी पे, किसी में कोई एजुकेशनल प्रोग्राम है, किसी में कोई मोटिवेशनल प्रोग्राम है। यानी ये यूँ समझ लें कि कम्युनिटी की जो जितनी ज़रूरियात हैं, किसी पे डिप्रेशन पे, किसी पे तनाई पे, किसी पे ड्रग अब्यूज़ पे, किसी पे अल्कोहलिज्म पे, आप जो है वो प्रोग्राम डिलीवर होते देखेंगे। Library में बड़े बड़े थिएटर्स हैं जिनके अंदर जो है वो फिल्में चल रही होती हैं, लोग बुक करा के अपनी मुख्तलिफ ग्रुप्स जो हैं, वो ऐसे बड़े बड़े ऑडिटोरियम्स हैं जिनमें बहुत बड़े बड़े जो है वो जलसे या इस तरह के प्रोग्राम हो रहे होते हैं। उसके अंदर काफ़ी शॉप्स हैं जहाँ बैठ के लोग सोशल हो रहे होते हैं, हॉल हैं और कई जगहों पे इवन छोटे मोटे जिम जो साथ में एक्सरसाइज का भी एक एरिया जो है वो बना होता है। तो ये चीज़ अगर आप एक मस्जिद बनाएं जिस पे आप करोड़ों रुपए लगाते हैं अजीम शान, तो उसके अंदर आपने एक मुल्ला बैठा दिया मेंबर पे और बाकी पूरा एरिया वसी अरीज चालीस चालीस हज़ार स्क्वायर फुट की एरिए जो हैं वो खाली पड़े हैं जिन पे कभी जो है वो जुमे को सिर्फ जाके लोग। तो आप उसको अगर उस तरीके से देखें कि एक मैंडेटोरी किस्म का आप बना लें कि ठीक है जी इबादत खाना बनाना बहुत ज़रूरी है, बनाएं, लेकिन उसमें ये मैंडेटोरी है कि उसका आप हिस्सा, एक हिस्सा जो है वो कम्युनिटी के लिए वक्फ़ करें जिसमें ये चीज़ें हों, जिसमें आपको हाल कमरे मिलते हों किराए पे, एजुकेशनल प्रोग्राम लोग कर सकते हों, ये चीज़ें। यानी ये बात नहीं है कि काम के लिए वसाइल कम है, बात यह है कि वसाइल पे कुछ तबक़ात का कब्ज़ा है और वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उनको डायरेक्ट करते हैं। कहीं जो है वो मौलवी उसको डायरेक्ट कर रहा है अपने रिलीजियस मकासद के लिए, कहीं मिलिट्री जो है वो अपने मरात के लिए उसको यूज़ करेगी, कहीं पॉलिटिशियन अपने मकासद के लिए यूज़ करेगा। तो ये चीज़ है कि Library की ये का ताल्लुक जो है वो हुकूमत की पॉलिसियों के साथ होता है। वेस्ट में जो इतने बड़े पैमाने पे मशरूमिंग हुई है libraries की, I would call it mushrooming. और मशरूमिंग मैं क्यों कहूँगा कि यहाँ सिटी ऑफ टोरंटो में चार पाँच साल पहले इन्होंने लाइब्रेरियां बंद की और बंद करने की वजह ये थी कि उन्होंने देखा कि लाइब्रेरियां बहुत ज़्यादा हो गई, यानी एक एक मोहल्ले में तीन तीन चार चार लाइब्रेरियां हैं और वो वहाँ की पॉपुलेशन की ज़रूरियात के से आगे खाली पड़ी। क्योंकि वो एक वक्त आया था जब यहाँ पे एक सोच डेवलप हुई वेस्ट के अंदर कि भाई हम अपनी पॉपुलेशन को इस तरीके से इग्नोर नहीं कर सकते जो आम लोग हैं, जो आम लोग स्कूलों में कॉलेजेस में नहीं जा सकते, जो आम लोग रातों को काम करते हैं, जो आड आवर्स में काम करते हैं, इस तरह के लोगों को we can not just walk away from them. तो उनको साथ लेके चलने के लिए ज़रूरी है कि हम कम्युनिटी के लिए चीज़ें डेवलप करें जहाँ हर आदमी को एक्सेस हो, वो जाके कंप्यूटर देख सके, वहाँ जाके इंटरनेट से इस्तेफादा करे। ये जो आजकल की मामलात हैं, वाईफाई दूसरा तीसरा, ये सारी चीज़ें जो है उस तक उसकी एक्सेस हो। इवन आप जो है वो किसी ऐसी जगह पे रहते हैं जहाँ आपका हीटिंग कूलिंग सिस्टम सही नहीं, तो आप थोड़ी देर के लिए Library में जाके बैठ के सुकून हासिल करें, ये भी एक आम सिटीज़न का राइट है।
हुँ।
तो इस मकसद के लिए एक वेलफेयर और एक जो वेल बीइंग के तसव्वुर के तहत इन्होंने ये ढांचे जो हैं वो डेवलप किए इन मुल्कों में, जिसका बहुत बड़ा, जिसकी वजह से एक रेवोल्यूशन आया। चूँकि एक बच्चा जिसका जिसको कंप्यूटर तक रसाई नहीं या जिसके घर में तन्हाई नहीं है पढ़ने के लिए, आज भी मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था कि इंग्लैंड में कितने लाख बच्चे जो हैं, दस लाख या कुछ उन्होंने बताया, ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा शोर ज़दा किस्म के घरों में रहते हैं, जिसका मतलब ये है कि ओवर क्राउडेड, कि एक घर में मसलन चार पाँच छः आदमी, इंग्लैंड में आपको पता है वो घर भी बहुत ही कम्पैक्ट, हाँ कम्पैक्ट किस्म के, उनमें जगह ही नहीं होती और उसमें आठ आठ दस दस लोग रहते हैं।
बहुत पास-पास होते हैं।
तो उसमें जो बच्चा रहता है वो तो कोई सुकून की ज़िंदगी तो नहीं गुजार सकता कि कोई कहे कि इसको बड़ा जो है वो है। अब ऐसे बच्चों के लिए लाइब्रेरीज जहाँ पे एक पूरे सुकून और इत्मीनान के साथ आप बैठ के अपना होमवर्क कर सकें, अपने सुकून के कुछ लम्हात हैं, कोई सोच सकें, कुछ पढ़ सकें, ये सारी चीज़ें हैं। और यही वजह है कि वेस्ट ने इतनी ज़्यादा तरक्की की और वेस्ट के अंदर ये जो तबकाती तकसीम है ये आपको इतनी वाज़ेह नज़र नहीं आती, क्योंकि इन्होंने अपनी अनफॉर्चुनेट जो इनका सेगमेंट ऑफ society है उसको छोड़ के तो आगे नहीं बढ़ गए कि जाओ जहन्नम में, तुम जानो और तुम्हारा काम जाने।
क्लास में।
यानी आप ये देखें ना कि ये है कॉन्सेप्ट जिसकी वजह से पूरी society जो है वो बदलती है। अब हम जो है उसके बरक्स जा रहे हैं और ज़ाहिर है कि लाइब्रेरियाँ बनाना तो दूर की बात है, वो तो कोई सोच ही नहीं सकता, लेकिन जो बनी हुई थी उनके अंदर से किताबें गायब हैं। अ, लोग उठा के ले गए, टूट-फूट गई, उसका किसी ने कोई जो है वो नहीं किया, नए एडिशन उसमें नहीं हो रहे। तो इसका मतलब ये है कि हमारी सोसाइटी जो है वो इसका एक और पहलू भी देखने का है कि कल्चरली खाली होती जा रही है। इसका ताल्लुक कल्चर से भी है। कि किताब जो है, मौसीकी है, ये चीज़ें हैं, इनका ताल्लुक आपके कल्चर से भी है। आप क्या पढ़ते हैं, आपकी फ़िक्शन क्या है, आपके लोग किस तरह का जो है टेस्ट है उनका चीज़ों का, ये सारी चीज़ें वहाँ से हमें नज़र आती हैं। अ, जो वक़्त गुज़रने के साथ-साथ ख़त्म होती जा रही हैं। बस एक दौड़ लगी हुई है जी कि पैसा बनाना है या जो भी उन लूट-खसूट का एक निज़ाम चल रहा है, इसके अंदर अपने आप को अकोमोडेट करना है। तो इस हिसाब से मैं समझता हूँ कि एक बड़ा इम्पोर्टेंट है कि हम लोग इस चीज़ पे जो है वो बात करें।
बिल्कुल ठीक कहा आपने बशानी साहब। आज की जो सूरत हाल है हमारे मुल्कों में वो कोई अच्छी नहीं है। हमारे यहाँ जब भी इलेक्शंस आते हैं तो जो मंत्री जी होते हैं, नेताजी होते हैं, आपकी तरफ में जो भी सियासतदान आप उन्हें कहें, वो हमारे यहाँ पे तो जो नारा होता है वो ये कहते हैं कि आप हमें वोट दें, हम विकास की गंगा बहा देंगे, यानी कि तरक्की की गंगा बहा देंगे। यहाँ पे हर कोई यही नारा देता है। लेकिन अगर आप गौर से देखें, किसी से जाके पूछे भी अगर आप किसी से कि भाई बताओ आपने क्या किया, तो वो सड़कें दिखाते हैं। वो देखिए, वो ये दिखाते हैं, देखें जी कितनी अच्छी सड़कें बन गई हैं, और उन सड़कों को देख के इलाके के सारे लोग ये कहते हैं वाकई में बहुत तरक्की हुई है, बहुत प्रोग्रेस हुई है हमारे यहाँ पर। हुँ? असल में जो प्रोग्रेस है वो हमारे लोगों को पता ही नहीं है कि वो है किस चिड़िया का नाम। ह्यूमन डेवलपमेंट जिसको हम कहते हैं, इन, असल में तरक्की इंसान की तरक्की है, और इंसान की तरक्की तब होती है जब आप उनको पढ़ने के लिए अच्छे स्कूल, कॉलेज देंगे, यूनिवर्सिटियां देंगे, लाइब्रेरीज देंगे।
एग्ज़ैक्ट
मैं पिछली दफा जब भारत गया था, हमारे यहाँ पे मेरे पास ही में एक स्कूल है गांव में, वहां की हालत बहुत खराब है। शेरेका नाम का ये स्कूल है, हनुमानगढ़ जिले के अंदर पड़ता है, राजस्थान के। और आपको जान के हैरानी होगी, इस वक्त ये वीडियो भी मैं साथ-साथ चला रहा हूं ताकि लोग देख सकें कि हालत क्या है हम लोगों की। स्कूल में पहली से लेके 12वीं तक के बच्चे पढ़ते हैं और पिछले 13-14 सालों से स्कूल की इमारत टूटी हुई है। तो बच्चे गर्मियों में बाहर बैठ के पढ़ाई करते हैं, सर्दियों में बाहर बैठ के पढ़ाई करते हैं। जब बरसात का मौसम आता है तो उन्हें मजबूरन स्कूल बंद करना पड़ता है।
क्योंकि आप बरसात में बैठे तो कहाँ बैठे, चारों तरफ आगे भी जो ज़मीन है वो सीधी मिट्टी है और वो वहाँ पे कीचड़ ही कीचड़ हो जाता है, बैठने के लिए जगह नहीं होती है। स्कूल बंद करना पड़ता है।
हुँ।
गाँव में एक से एक बड़े चौधरी हैं वहाँ पर। पैसे वाले लोग हैं बशानी साहब, जो बड़े चौधरी हैं, एक से एक वहाँ पे बैठे हैं मालदार। इलेक्शंस में वो सरपंच भी बनते हैं, एमएलए भी बनाते हैं, आगे एमपी वगैरह के लिए भी, मगर इस काम के लिए बहुत जिस स्केल के ऊपर जद्दोजहद होनी चाहिए, मसलन अगर मैं उस गाँव का सरपंच होता तो मैं एक वॉर फुटिंग पे इस आवाज़ को अपनी रो हर रोज़ उठाता किसी न किसी के सामने। हालाँकि वो बेचारे कर रहे हैं काम, मैं उनसे मिलता हूँ जाके, मर मगर जिस शिद्दत के साथ उन्हें करना चाहिए, उस शिद्दत में शायद कहीं न कहीं कोई कमी है। क्योंकि मैं जब भी जाता हूँ, मुझे जो सूरत-ए-हाल है वो वैसे की वैसे ही नज़र आती है।
हुँ।
भारत में न जाने ऐसे लाखों स्कूल होंगे जिनमें यही सूरत-ए-हाल है। Pakistan का आपने बताया, मुझे कोई उम्मीद नज़र नहीं आती, वहाँ भी कुछ ऐसी ही है। तो आखिर में मैं सिर्फ़ ये कहना चाहता हूँ कि अगर हमने अपने लोगों की तरक्की करनी है, तो उनके ज़हन की तरक्की करनी होगी, उनकी सोच की तरक्की करनी होगी और सोच की तरक्की होती है किताबों से। अगर आप अपने बच्चों को अच्छी पढ़ने के लिए स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियाँ देंगे, आम लोगों को लाइब्रेरीज़ देंगे जहाँ पर वो जा सकें। जिस दिन हमारे यहाँ पे ये माहौल बन गया कि चले जी आज कोई घर से कोई नौजवान निकलता है, भाग कर निकलता है और माँ पूछती है कहाँ जा रहे हो बेटा? तो वो आज तो वो ये कहता है कि मैं अपने दोस्तों के साथ कोई फ़िल्म देखने जा रहा हूँ किसी सिनेमा हॉल में या किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जा रहा हूँ। काश वो दिन आए कि जब लोग ये कहें कि हम सुबह-सुबह तैयार होके हम Library जा रहे हैं, सारा दिन अपना वहाँ बिताएँगे और जैसा आपने बताया कि Library के अंदर बहुत सारी चीज़ें आप अब तो बन गई हैं, वो सिर्फ़ एक किताब पढ़ने की ही जगह नहीं रह गई है। तो उम्मीद करते हैं कि आज के इस प्रोग्राम से लोग कुछ सबक लेंगे, कुछ सोचने पर मजबूर होंगे। अपना फीडबैक हमें ज़रूर दें। मुमकिन है कि इस टॉपिक के ऊपर हम एक प्रोग्राम और करें कुछ दोस्तों को लेकर इंडिया और Pakistan दोनों से। आज आपने वक़्त दिया बशानी साहब, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।
थैंक यू जनाब।